Subscribe to Success Ease and press the bell icon to get all the latest videos.
Good afternoon everyone, welcome to Success Ease. आप सभी का स्वागत है। मैं शुभम अग्रवाल आज फिर से आप सभी के लिए यहाँ पे हाजिर हूँ। तो आज हम building materials एंड कंस्ट्रक्शन में पढ़ने वाले हैं brick masonary. लेकिन उससे पहले मैं आप सभी लोगों को नया स्केड्यूल बता देता हूँ, ठीक है। बहुत लोग हैं जिनको नया स्केड्यूल शायद क्लियर नहीं है। तो चार बजे से पाँच बजे तक मैकेनिकल की क्लास होती है Shubham Sir की, एक बजे से मेरी क्लास होगी रोज़, ठीक है, फॉर सिविल। एंड तीन से चार बजे तक इले-, अ, जो होगी वो इलेक्ट्रॉनिक्स की होगी, सात से आठ जो है वो इलेक्ट्रिकल की है, और दो से तीन का जो टाइम है, ठीक है, जो कि इसके बाद जो क्लास है एक बजे के बाद, वो कंप्यूटर्स के लिए है। तो जो भी बच्चे हैं यहाँ पे जिस भी पर्टिकुलर स्ट्रीम के लिए स्टडी कर रहे हैं वो स्ट्रीम के लिए स्टडी कर सकते हैं। और रोज़ की तरह हमारा पहला सवाल आपसे, कैसे हैं आप सभी लोग, अपने अपने प्रेजेंस को ज़रूर शो करें, ठीक है, और फिर हम अपने टॉपिक में आगे बढ़ेंगे। वीडियोस को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें, ठीक है। तो रूबी सिंह जी, विजय गुप्ता जी, सिमरन सिन्हा जी, चंदन जी, सुमन सौरभ, मो-, मोहम्मद जुबैर, सुमित, नरेंद्र, अंशुल पाल जी म-, कह रहे हैं, बोला आरपीएससी का सिलेबस को भी कंसिडर कर रहे हैं प्लीज़। मोहम्मद जुबैर जी, मैं पहले से ही आपके बिना कहे कंसिडर करते हुए चलता हूं बिल्कुल। तो अभी तक अगर आपने मेरे पहले के लेक्चर्स देखे होंगे तो उसमें आपने क्वालिटी देखी होगी कि हम बिल्कुल स्टेट के पेपर्स को भी बिल्कुल कंसिडर करते हुए चल रहे हैं, तो आपको कोई तकलीफ नहीं होने वाली है, ठीक है। चलिए, Nitesh Gaurav ji good afternoon, Vikas Jaglan ji, Rakhi Ricky Sharma ji good afternoon, Vijay Gupta बिल्कुल सिविल रॉक्स, तो बिल्कुल हमारा एक एंथम है कि भैया सिविल है जो है बढ़िया है मस्त है, ठीक है। तो being a civil engineer civil rocks. चलिए, तो आज का जो हमारा टॉपिक है उसके साथ हम आगे बढ़ेंगे, और टॉपिक है हमारा brick masonary, ठीक है। तो भाई ये जो हमने कल bricks टॉपिक देखा था उसमें ब्रिक कैसे मैन्युफैक्चर हुई, क्या साइज था, क्या कौन सी ब्रिक अच्छी रहती है, ये सब तो बढ़िया बातें हैं, लेकिन इस ब्रिक का इस्तेमाल भी करना होगा, और उसी इस्तेमाल को मैं क्या कहता हूँ, ब्रिक वर्क कहता हूँ या brick masonary वर्क बोलता हूँ। तो बढ़ते हैं, brick masonary मैं आपको डिस्प्ले कर रहा हूँ स्क्रीन पे, ठीक है। तो brick masonary में सबसे पहले मैं ब्रिक जो है आपकी वो दिखाना चाहूँगा आपको, ठीक। रितिका जी भी आ गए हैं, चलिए बढ़िया है। प्रमोद कुमार भी हैं, ओके। तो जल्दी जल्दी वीडियोस को लाइक करिए, शेयर करिए, ठीक। तो brick masonary में आप देख रहे होंगे कि जहां आपको डायग्राम जो दिखाई दे रहा है इसमें जो अपर सरफेस है, ठीक है, जो ब्रिक का अपर सरफेस है, मैं उसको क्या कह रहा हूँ, बेड कह रहा हूँ, ठीक है। जो ये longer side of the brick है, मैं इसे स्ट्रेचर बोल रहा हूँ, और इसे मैं क्या बोलता हूँ, हेडर बोलता हूँ। तो क्लियर रहना चाहिए, longer face of the brick is known as stretcher and the shorter face of the brick is known as हेडर। क्लियर रहेगी बात? नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो स्ट्रेचर और हेडर हमें बिल्कुल क्लियर है। अभी मैं क्लोजर की बात करना चाहता हूं। अभी इसी ब्रिक को मैं अलोंग द लेंथ क्या कर दूं, कट कर दूं दो अलग-अलग हिस्सों में, ठीक है। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं शेडेड रीजन खाली बचा है मेरे पास। The portion of the brick cut along its length is referred as closure. तो अगर मैं कहूं कि भाई मैंने लेंथ के अलोंग इस ब्रिक को आधा काट दिया, ठीक है, लेंथ के अलोंग, तो वो कौन सी होगी, क्लोजर ब्रिक होगी। लेकिन नेक्स्ट बात करना चाहूंगा किसकी, बैड ब्रिक की, ठीक है। तो बैड ब्रिक में मैं क्या कर सकता हूं, अलोंग द विड्थ आधा काट दूंगा। देखिए दिखाता हूं मैं आपको, बैड ब्रिक दिखाएंगे। देखिए the portion of the brick cut along its width, तो विड्थ के अलोंग अगर मैं काट देता हूं तो ये क्या बचेगी, सिर्फ आधी बचेगी, जैसे कि मैंने आपको शो किया हुआ है, ठीक है। तो ये जो bricks हैं मैं इनको क्यों पढ़ रहा हूं, पहले तो सवाल ये बनता है, ठीक है। जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पे विजिट कर रहे हैं एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से तो हमारी सारी बातें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। लेकिन हम पहले ज़रूरत की ज़रूर बात करेंगे कि ज़रूरत क्या है ये बेड और क्लोजर और स्ट्रेचर और हेडर पढ़ने की, क्योंकि जब मैं इससे क्या बनाऊंगा, एक वॉल बनाऊंगा, ठीक है, या फिर कोई भी एक स्ट्रक्चर बनाऊंगा, चाहे वो थिन पार्टीशन वॉल हो चाहे कैसी भी वॉल हो, ठीक है, तो मैं वहां पे इन टाइप्स ऑफ bricks का इस्तेमाल करता हूं और इसी यूज के कारण मेरे को ये स्टडी करना है, ठीक है। क्लियर रहेगी बात। तो इन्हीं क्लोजर और बैड का मैं इस्तेमाल करता हूं और बात करता हूं types of closure and bad bricks की। तो नेक्स्ट आ जाता हूं टाइप्स ऑफ क्लोजर bricks पे, लेकिन उससे पहले क्विन बताना चाहूंगा। क्विन क्या है मैंने कल भी बताया था, इसीलिए मैं आज इसको डायग्राम की मदद से आपको समझाने की कोशिश करूंगा। तो मैंने बोला था जो external face of the wall पे, ठीक है, जैसे कि आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पे अगर आप देखें तो जो फेस ऑफ द वॉल पे एक मैंने फेस लिखा है और एक इसके पीछे बैक, तो जो बैक वाली bricks है ना वो क्विन bricks नहीं होंगी, जो फेस पे है सिर्फ, ठीक है। अब वो हेडर की तरफ से लगी हुई है तो क्विन हेडर bricks होंगी। अगर उसका stretcher face of the wall पे है तो स्ट्रेच क्विन स्ट्रेचर bricks हो जाएंगी, ठीक है। तो जो फेस पे है उसको फेस bricks बोला जाता है, जो बैक में है उसको बैक bricks बोला जाता है, और जो फेस पे है उन्हीं को मैं क्या बोल रहा हूं, क्विन bricks बोल रहा हूं, ठीक है। तो quoin header and quoin stretcher की तरह से भी उसको क्लासिफाई कर सकता हूं, और जिसका जनरल एंगल मैंने आपको कल भी बताया था, और कितना होता है वो 90 डिग्री होता है जनरल एंगल। क्लियर रहेगी बात। चलिए, कह रहे हैं प्रशांत जी कह रहे हैं वो नए हैं, बिल्कुल वेलकम है आपका। विकास जगलन जी कह रहे हैं आरसीसी में SSC JE के लिए प्री स्ट्रेस, प्री स्ट्रेस कर लेंगे। देखिए प्री स्ट्रेस से पहले भी मैं बता चुका हूं एक बार कि प्री स्ट्रेस का एक सवाल, ठीक है। अभी मैं पहले वो सब्जेक्ट्स का कभी भी देखिए स्ट्रैटेजी बनानी है, एग्जाम को क्रैक करने की स्ट्रैटेजी है कि भैया मैं सब नहीं पढ़ के जाऊंगा, मैं वो पढ़ के जाऊंगा जिससे मेरे ज्यादा मार्क्स एक्वायर हो जाएं और मैं पेपर को क्या कर जाऊं, क्वालिफाई कर जाऊं, क्रैक कर जाऊं बढ़िया तरीके से, मेरा सिलेक्शन हो जाए। ठीक है, तो मैं सबके पीछे नहीं भाग रहा हूं, मैं उसके पीछे भाग रहा हूं, या हम सब उस एग्जाम को क्रैक करने के लिए उस पर्टिकुलर चीज के पीछे भाग रहे हैं जिसके थ्रू मेरा वो एग्जाम क्रैक हो जाएगा, मुझे वो जॉब मिल जाएगी। ठीक है, तो अभी तक जितने भी सब्जेक्ट्स हम कर रहे हैं वो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से कर रहे हैं। ठीक, तो बिल्कुल क्लियर रखेंगे विकास जी। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वीन के बाद तो मैं टाइप्स ऑफ bricks की, क्लोजर bricks की बात कर रहा था। इसमें सबसे पहली है मेरे पास हाफ क्वीन क्लोजर। तो आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि अभी तक मैंने क्या किया था, ये ब्रिक थी मेरे पास, इस ब्रिक को मैंने along the length half width में कट कर दिया था। अब मेरे पास क्या बची थी, सिर्फ आधी ब्रिक बची थी अलोंग द लेंथ। मतलब मैं कह सकता हूं when a brick is cut along its length making it two equal halves, दो आधी bricks में वो बट जाती है, तो उसको मैं क्या कहता हूं, क्वीन क्लोजर कहता हूं, क्योंकि मैं अभी भी उसको लेंथ के अलोंग काट रहा हूं। ठीक है, इसका यूज करेंगे आगे, देखेंगे कैसे यूज है। ठीक है, तो जब मैं कह सकता हूं the thus a queen closure is broken brick portion whose width is half, ठीक है, जिसकी विड्थ हाफ होगी तो मैं उसको क्या कहूंगा, क्वीन क्लोजर हाफ ब्रिक कहूंगा। क्लियर रहेगी बात। इसी में मैं इसको क्या कर सकता हूं, इसी हाफ क्वीन क्लोजर को भी आधा कर सकता हूं। कैसे देखेंगे, ठीक है, ये देखिए मैंने फुल ब्रिक जो है इसको जब मैंने अलोंग द लेंथ काट दिया था तभी क्या बनी थी, क्वीन क्लोजर हाफ ब्रिक बनी थी। लेकिन आगे बढ़ते हुए मैं देखूं, अगर मैं इसको और भी आधा कर दूं, दिखाएंगे, अगर मैं इसको और भी आधा कर दूं तो मेरे पास सिर्फ क्या बचती है, one fourth of the brick बचती है, और जिसको मैं क्या कहता हूं, क्वीन क्लोजर क्वार्टर ब्रिक बोलता हूं, या क्वार्टर क्वीन क्लोजर भी बोल सकता हूं। If a queen closure half is broken into two pieces then it is known as queen closure quarter brick. ठीक है, तो ये जो क्वार्टर ब्रिक है इसका भी हमारा brick masonary में काफी अच्छा इस्तेमाल होता है। और एग्जाम के अंदर पूछा जा सकता है आपसे सेंटेंस फॉर्म करके कि मुझे बताइए कि क्वार्टर हा क्वार्टर क्वीन क्लोजर ब्रिक कैसी होती है। ठीक है, या फिर सेंटेंस फ्रेम करके कह देगा कि इनमें से ये कौन सी ब्रिक है, चार नाम दे देगा आपको। ठीक है, तो आप वहां पे आंसर कर सकते हैं कि अगर वो किसकी है, हाफ ब्रिक है, किसकी, हाफ क्वीन क्लोजर की भी, ठीक है, तो वो कौन सी होगी, क्वार्टर क्वीन क्लोजर ब्रिक होगी। क्लियर है सभी लोगों को? चलिए सर, बहुत अनुपित होता है जिससे पर डे 200 क्वेश्चन सॉल्व होते हैं। थैंक्स. सुमित जी कह रहे हैं अच्छा आपके 200 क्वेश्चंस लगभग रोज आप सॉल्व कर रहे हैं, बहुत बढ़िया बात है सुमित जी। ठीक है, तो लगभग मैं आपको एक बात बिल्कुल क्लियरली बता देता हूं कि जितनी जितनी भी यहाँ पे मैं आपके लिए स्टडी करा रहा हूँ, इससे आपके, मैं 100 तो नहीं कहूँगा लेकिन 90% ऑफ द क्वेश्चंस बिल्कुल हर, हर केस में सॉल्व हो जाएंगे। तो जब 90% सॉल्व हो जा रहे हैं मतलब उससे मोर देन इनफ होता है वो। ठीक है, तो बिल्कुल सुमित जी आप लगे हुए हैं, बहुत बढ़िया बात है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Queen closure half quarter brick हमने देखी, थर्ड टाइप के ब्रिक देखना चाहूंगा। ठीक है, थर्ड टाइप की जो ब्रिक है नेक्स्ट, थर्ड टाइप की है किंग क्लोजर ब्रिक। तो मेरे पास एक ब्रिक थी, इस ब्रिक को मैंने क्या किया, अलोंग द विड्थ भी और अलोंग द लेंथ भी एक ट्रायंगुलर पोर्शन कट आउट कर लिया, ठीक है। इन, इस, इस तरह से काटा कि विड्थ के अलोंग भी मैंने इसको आधा काट लिया, ठीक है, और लेंथ के अलोंग भी आधा काट लिया, एक ट्रायंगुलर पोर्शन, जैसा कि आप फोटोग्राफ में देख पा रहे हैं, लार्ज करके दिखा दीजिए भाई। नेक्स्ट, ठीक है, तो नेक्स्ट पिक्चर में आप देख पा रहे हैं कि किंग क्लोजर ब्रिक में आपने एक triangular portion of the brick along the width भी और अलोंग द लेंथ भी दोनों ही कट करके निकाल लिया, और ये इस तरह की bricks, ब्रिक को मैं क्या कहता हूं, किंग क्लोजर ब्रिक कहता हूं। क्लियर रहेगी बात। अच्छा, एक बात और भी बताना चाहूंगा कि जो भी हम यहाँ पे पढ़ रहे हैं, ठीक है, बहुत बच्चों की डिमांड थी कि वो पीडीएफ के फॉर्म में भी हमें मिल जाए, तो मैंने लिंक के अंदर आपको पीडीएफ अवेलेबल करा दी है, आप क्लिक करके उस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और जितना भी मटेरियल है आज के लेक्चर का वो आपको उसके अंदर मिल जाएगा। नेक्स्ट टाइप की ब्रिक का बात करना चाहूंगा मैं। नेक्स्ट जो ब्रिक है हमारी वो है बेवेल्ड क्लोजर ब्रिक, ठीक है। बेवेल्ड क्लोजर ब्रिक में आप देख पा रहे हैं कि अलोंग द लेंथ मैंने एक साइड से पूरा सा कट कर दिया और अलोंग द विड्थ में, अलोंग द विड्थ पूरा एक ले लिया और यहाँ पे लेंथ के अलोंग हाफ कट किया है, ठीक है। It is a form of king closure, ठीक है। ये भी एक टाइप की किंग क्लोजर है क्योंकि मैं इसमें भी क्या कर रहा हूँ, ट्रायंगुलर पोर्शन ही बाहर निकाल रहा हूं, अगर ध्यान दें तो आप, ठीक है। In which whole length of the brick is bevelled, ठीक है, पूरी लेंथ बेवेल्ड कर दी है एक तरफ से और एक तरफ से जो हेडर है उसको हाफ कट किया है। तो यहां से भी एक मैं ट्रायंगुलर पोर्शन क्या कर रहा हूं, कट आउट कर रहा हूं। तो आप ध्यान दे सकते हैं, तो इनका भी काफी यूज है। In such a way that half width is maintained at one end and full width is maintained at other end, ठीक है। तो एक एंड पे हाफ विड्थ मेंटेन्ड है और दूसरे एंड पे फुल विड्थ पूरी मेंटेन्ड है। इस टाइप की ब्रिक को मैं क्या कहता हूं, बेवेल्ड क्लोजर ब्रिक कहता हूं माय डियर फ्रेंड्स। क्लियर रहेगी बात? चलिए ठीक है, बिल्कुल रिक्की जी बिल्कुल क्लियर होंगे। तो जो मेहनत कर रहे हैं बच्चे, ठीक है, उनके लिए एग्जाम मैं गारंटी के साथ बोल रहा हूं कि जितने बच्चे यहाँ पे क्वेश्चन लगा रहे हैं रेगुलर बेस पे, उनका एग्जाम हर हाल में क्लियर होगा, ठीक है, क्योंकि कंटेंट इससे अच्छा जो मैं बना रहा हूं आपके लिए, इससे अच्छा मुझे नहीं लगता कि कहीं मिल सकता है, और अगर मिल सकता है तो मैं, मैं तो नहीं मानता, ठीक है। बाकी देखते हैं, क्योंकि 90% ऑफ द क्वेश्चन बहुत सारे बच्चों का कहना है कि यहाँ पे क्लियर हो रहे हैं, तो भाई 90% क्वेश्चन बहुत होते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट मेरे पास है mitered closure brick. Mitered closure brick में अगर आप देखें, it is the portion of a brick whose one end is cut, ठीक है, एक एंड उसका क्या कर दिया, कट कर दिया। अभी देखिए यहां से मैंने इसको फुल कंसिडर किया है, लेकिन लेंथ के अगर आप देखें तो सिर्फ 1/4 ऑफ द कट किया, और जो एंगल ऑफ कट है ना वो 45 डिग्री टू 60 डिग्री के बीच में रहता है, ठीक है। ये बात आपको ध्यान रखनी है, क्योंकि एग्जाम के अंदर माइटर्ड क्लोजर क्या है ये भले ना पूछे, लेकिन एक सवाल ये पूछ सकता है कि क्या एंगल रहता है, तो 45 से 60 डिग्री के बीच में रहता है, ठीक है। तो हम कह सकते हैं दस one longer face of the mitred closure is of full length. एक फेस आप देख रहे हैं पूरी फुल लेंथ का है, लेकिन दूसरी अदर एंड पे क्या है, वो लेंथ से छोटा है, देख रहे हैं, ठीक है। तो माइटर्ड क्लोजर एग्जाम के अंदर डायग्राम भी बना के दे सकता है, सेंटेंस के फॉर्म में भी दे सकता है, या आपको माइटर्ड बोल देगा और चार सेंटेंस दे देगा, बोले-, बोलेगा कि भैया इस पर्टिकुलर टाइप ऑफ ब्रिक के लिए कौन सा सेंटेंस करेक्ट है, ठीक है। तो आपसे जिस भी तरह से पूछेगा आप हर तरह से आंसर कर सकते हैं, ठीक है। तो क्योंकि आपको क्लियरली डायग्राम की मदद से पता है कि माइटर्ड क्लोजर ब्रिक कैसी दिखती है, उसके लिए कैसा सेंटेंस फ्रेम किया जा सकता है वो भी आपके पास अवेलेबल है, तो आप हर तरह से आंसर कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट टाइप की ब्रिक की बात करना चाहूंगा, ठीक। नेक्स्ट टाइप की ब्रिक की अगर मैं बात करूं तो ये टाइप ऑफ बैट bricks की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है, जो कि हाफ बैट ब्रिक है। हाफ बैट ब्रिक में अभी तक तो मैं क्या कर रहा था, लेंथ के अलोंग bricks को कट कर रहा था, लेकिन अब मैं क्या करूंगा, विड्थ के अलोंग कट करूंगा। अगर मैं विड्थ के अलोंग कट कर देता हूं तो मेरे पास फिर से एक हाफ ब्रिक रह जाती है, ठीक है। और मैं कह सकता हूं if the length of bat is equal to half the length of the brick, ठीक है, जो बैट ब्रिक आएगी, जो हाफ बैट ब्रिक होगी, उसकी लेंथ कितनी होगी, आधी होगी एक नॉर्मल ब्रिक के कंपैरिजन में। और इस तरह की ब्रिक को मैं क्या कहता हूं, हाफ बैट ब्रिक कहता हूं, ठीक है। इसी को भी अगर मैं थोड़ा दूसरी तरह से भी कर सकता हूं। नेक्स्ट की बात करता हूं, क्वार्टर बैट ब्रिक की बात करना चाहूंगा, ठीक है, जो थ्री क्वार्टर बैट ब्रिक कि भैया मैंने क्या किया, अगर एक पूरी ब्रिक है मेरे पास, इसको मैं चार हिस्सों में बांट सकता हूं, तो 1/4 ऑफ द ब्रिक हो जाएगी। अगर मैं एक 1/4 हिस्सा उसका निकाल लूं, जैसा कि आप डायग्राम में देख पा रहे होंगे, तो मैंने क्या बचेगा, सिर्फ 3/4 बचेगा। ये देखिए, ठीक है भाई, ये थी ब्रिक, ठीक है, मैंने इसका क्या कर लिया, 1/4 बांट निकाल लिया, ये कट आउट कर लिया, तो सिर्फ ये पोर्शन बचा, और ये कितना होगा, 3/4 होगा। और 3/4 को तो मैं क्या बोल रहा हूं, 3/4 बैट ब्रिक बोल रहा हूं, ठीक है। तो ये कितनी है, इसकी लेंथ कितनी होगी, 3/4 लेंथ होगी, किसके कंपैरिजन में, एक नॉर्मल ब्रिक के कंपैरिजन में। और इसका भी यूज करेंगे हम आगे, देखते हैं, ठीक है। चलिए, तो थर्ड टाइप के ब्रिक की बात करना चाहूंगा बैट में, और वो है मेरे पास bevelled bat brick. Bevelled bat brick, ठीक है। जब मैं क्या कर रहा हूं, एक नॉर्मल ब्रिक है मेरे पास, देखेंगे ये एक नॉर्मल ब्रिक है और उसका मैंने ये मान लेता हूं 1/2 है, और ये कहीं one fourth of the length. अगर मैं यहाँ से चलूँ तो वन फोर्थ तक गया और यहाँ तक गया तो वन हाफ तक चले गए, तो ये भी बचा हुआ वन हाफ हो गया। तो मैंने एक तरफ से तो वन फोर्थ ले लिया और दूसरी तरफ से वन हाफ ले लिया और ये ब्रिक कट कर दी। अब मेरे पास क्या बचा, सिर्फ ये ब्रिक बची, ठीक है। और जैसा कि आप डायग्राम पे देख पा रहे होंगे, इस तरह की ब्रिक को मैं क्या बोलता हूँ, बेवेल्ड बैट ब्रिक बोलता हूँ। क्लियर रहेगी बात? चलिए ठीक है, आगे बढ़ सकते हैं हम। सर बैट क्यों कहते हैं? देखिए वो प्रोविजन है, नाम रखने वाले ने मेरा नाम शुभम रखा है, क्यों रखा पता नहीं, अच्छा लगा रख दिया, ठीक है। तो बैट का भी मैं ये नहीं कह सकता कि क्यों कहते हैं। चलिए ठीक है, तो अब मेरे पास क्या है, मैं इस ब्रिक का इस्तेमाल कर रहा हूं अलग टाइप की वॉल, जब मैं वॉल बना रहा हूं तो अलग अलग टाइप की बॉन्डिंग करने के लिए, क्योंकि जब मैं वॉल बनाता हूं तो मेरे पास एक बहुत प्रॉब्लम आ रही थी। वो प्रॉब्लम क्या थी ये समझता हूं, ठीक है, इसीलिए मैंने अलग अलग टाइप की बॉन्डिंग बनाई। प्रॉब्लम देखते हैं भाई, मैं क्या कर रहा था, ये ब्रिक थी, ये ब्रिक थी, मैं इसको इस तरह से हेडर की सॉरी स्ट्रेचर की तरह से भी प्लेस कर सकता था और हेडर की तरह भी प्लेस कर सकता था। अब स्ट्रेचर की तरफ से प्लेस कर देता हूं भाई, ये वॉल बना रहा हूं ये, ठीक। अब इसके ऊपर भी अगर मैं हेडर रख दूं तो आप देख रहे हैं जो जॉइंट आ रहा है वो वर्टिकल लाइन में आता चला जा रहा है, तो इस तरह से तो वॉल मेरी क्या हो जाएगी, वीक हो जाएगी। तो मुझे वर्टिकल अलाइनमेंट क्या करना पड़ेगा, तोड़ना पड़ेगा। तो तोड़ने के लिए मैंने कहा ऐसा करता हूं कि भाई हेडर ना रख के ऊपर वाले कोर्स में स्ट्रेचर रख लेता हूं, सॉरी स्ट्रेचर ना रख के हेडर रख लेता हूं। तो हेडर रखा भैया, हेडर में भी देखा भाई कि हेडर भी क्या कर रहा है, क्योंकि इसका डायमेंशन 20 था, ये 10 है, ये 10 है, तो आप देखिए फिर से वर्टिकल अलाइनमेंट आ रहा है। तो ये जो वर्टिकल अलाइनमेंट था ये मेरे को दिक्कत क्रिएट कर रहा था, इसलिए मैंने अलग अलग टाइप के बॉन्ड्स बनाए। और क्या डिफरेंट टाइप्स ऑफ बॉन्डिंग्स हैं उसमें मेरी पहली टाइप की बॉन्डिंग है इंग्लिश बॉन्डिंग, क्योंकि इंग्लिश बॉन्डिंग की मदद से ये वर्टिकल अलाइनमेंट मेरा टूट जाएगा, ठीक है। मतलब मैं ये वर्टिकल अलाइनमेंट जॉइंट्स में, जॉइंट्स को वर्टिकल, एक वर्टिकल लाइन में, एक स्ट्रेट लाइन में आने नहीं दूंगा। कैसे नहीं आने दूंगा देखते हैं भाई। तो मेरे पास पहली टाइप की बॉन्डिंग है इंग्लिश बॉन्डिंग। इंग्लिश बॉन्डिंग की बात करूंगा। इंग्लिश बॉन्डिंग में आप देखिए the arrangement of bonding is consist of alternate header and stretcher over each other, ठीक है, कि भाई किस तरह से दिखाएंगे भाई, फोटोग्राफ दिखा दीजिए इनको, ठीक है। तो जो फोटोग्राफ है देखिए इसके अंदर कि मैंने सबसे पहले क्या लगाए, सारे के सारे स्ट्रेचर में लगा दिए, स्ट्रेचर के ऊपर फिर हेडर लगाया, फिर दूसरे कोर्स में क्या है, हेडर है। फिर उसके ऊपर वाले कोर्स में क्या है? स्ट्रेचर है। और फिर उसके ऊपर वाले फोर्स में क्या है? कोर्स में क्या है? हेडर है। तो अल्टरनेट स्ट्रेचर एंड हेडर लगा रहा हूँ, अल्टरनेट स्ट्रेचर एंड हेडर लगा रहा हूँ, ठीक है। लेकिन आप ध्यान दीजिए, जब मैंने सबसे नीचे वाले में ये लगाया हुआ है, कुछ इस तरह से हेडर लगाया है, फिर हेडर लगाया है, फिर हेडर लगाया है, ठीक है, और उसके ऊपर वाले में मैंने जो स्टार्ट करी है वो किससे करी है? स्ट्रेचर से करी है। स्ट्रेचर के बाद आप देख पा रहे होंगे मैंने कोई दूसरी ब्रिक लगा रखी है, वो स्ट्रेचर और हेडर में तो नहीं है, वो एक्चुअली में क्या है? क्वीन क्लोजर हाफ ब्रिक है। क्या है? क्वीन क्लोजर हाफ ब्रिक। और ये क्वीन क्लोजर हाफ ब्रिक हर ऑल्टरनेट लेयर में आपको देखने को मिल रही होगी। सही बात है। क्यों? क्योंकि यही वो ब्रिक है जो क्वीन क्लोजर हाफ ब्रिक है, जो इसका वर्टिकल अलाइनमेंट क्या कर देगी? ब्रेक कर देगी। अब देखिए क्या आ रहा है एक स्ट्रेट लाइन में? नहीं आ रहा है, ये कुछ इस तरह चला गया। अब मैं इसके बाद अगेन स्ट्रेचर लगा सकता हूं, अगेन स्ट्रेचर लगा सकता हूं। ये देखिए वर्टिकल अलाइनमेंट नहीं आ रहा। तो ये फायदा है मेरा इंग्लिश बॉन्डिंग का कि मैं इंग्लिश बॉन्डिंग की मदद से बैक कर लेंगे, इंग्लिश बॉन्डिंग की मदद से मैं क्या कर रहा हूं, इस वर्टिकल अलाइनमेंट को ब्रेक कर पा रहा हूं, जैसे कि आप डायग्राम में देख पा रहे होंगे। तो in order to break the alignment मैं क्या करूंगा, हर ऑल्टरनेट कोर्स में एक क्वीन क्लोजर हाफ ब्रेक लगाऊंगा और मैं उस वर्टिकल अलाइनमेंट को ब्रेक कर दूंगा। दूसरी बात, डायग्राम में अगर आपने देखा हो तो लास्ट में दिखा देंगे भाई, ठीक है, लास्ट में अगेन क्या था, वन फोर्थ ब्रिक का जो लैप था वो बच रहा था। अब इस वन फोर्थ को भी तो भरना पड़ेगा। इस वन फोर्थ को किससे भर सकते हैं? वन फोर्थ वाली ब्रिक से, वन फोर्थ क्वार्टर ब्रिक से भरा जा सकता है, वन फोर्थ, या फिर मैं ऐसा कह सकता हूं क्वार्टर क्वीन क्लोजर से भर देते हैं। सही बात है। तो क्वार्टर क्वीन क्लोजर से मैंने एंड अप कर दिया, तो वन फोर्थ का लैप रह जाता है लास्ट में और उसको मैं क्वार्टर क्वीन क्लोजर से फिलअप कर देता हूं। क्लियर रहेगी बात? चलिए ठीक है। तो इंग्लिश बॉन्डिंग का ये फायदा है, काफी अच्छी स्ट्रेंथ मिलती है हमें, ठीक है। अगर मैं बात करूं कि जितने भी टाइप की बॉन्डिंग की मैं बात करूंगा उसमें अगर सबसे ज्यादा स्ट्रेंथ कोई देती है तो यही वो इंग्लिश बॉन्डिंग है। बैक कर लेंगे एक बार, ठीक है। तो जो सबसे ज्यादा स्ट्रेंथ दे रही है वो कौन सी दे रही है? English bonding, highest strength ठीक है, तो हाईएस्ट स्ट्रेंथ मुझसे किस किससे मिलती है? इंग्लिश बॉन्डिंग से मिलती है। क्लियर रहेगी बात? एक और फोटो भी है, मैं आपको वो भी दिखा देता हूं। ये देखिए, ठीक है, तो कहीं पे कभी-कभी आप रेस्टोरेंट्स वगैरह में जाते होंगे तो वहाँ पे काफ़ी अच्छा डेकोरेशन भी देखने को मिलता है। तो ये डेकोरेशन की मदद से आप देखिए कि कितना अच्छा देखने में लग रहा है। तो इंग्लिश बॉन्डिंग ऐसा भी है कि अगर हम इसका डेकोरेशन इफेक्ट दे दें तो देखने में भी काफ़ी अच्छी लगती है। ठीक, तो ये इंग्लिश बॉन्डिंग थी, लेकिन एक टाइप की और बॉन्डिंग है मेरे पास और उसे मैं कहता हूँ फ्लेमिश बॉन्डिंग। फ्लेमिश बॉन्डिंग की बात करते हैं तो अभी तक तो मैं क्या कर रहा था, पहले एक कोर्स में हेडर लगा रहा था, फिर स्ट्रेचर लगा रहा था। लेकिन अगर मैं फ्लेमिश बॉन्डिंग की बात करूं, ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं फ्लेमिश बॉन्डिंग। ठीक है, नेक्स्ट दिखा देंगे भाई। तो फ्लेमिश में मैं क्या करता हूं, header stretcher, header stretcher, header stretcher, मतलब एक ही कोर्स में, अभी तो मैं क्या कर रहा था, ऑल्टरनेट कोर्स में हेडर एंड स्ट्रेचर लगा रहा था, दिखा देंगे इनको पिक्चर। लेकिन इस फ्लेमिश बॉन्डिंग में मैं क्या करता हूं, एक ही कोर्स में alternate, in each course alternatively मैं क्या लगाता हूं, हेडर स्ट्रेचर लगाता हूं। लेकिन इसमें भी तो मुझे वर्टिकल अलाइनमेंट ब्रेक करना है, तो वर्टिकल अलाइनमेंट ब्रेक करने के लिए मैं इसमें क्या कर सकता हूं, मैं इसमें यह कर सकता हूं कि मैं स्ट्रेचर से शुरू करूं और दूसरा जो कोर्स है वो मैं हेडर से शुरू करता हूं, फिर उसके बाद क्या लगा देता हूं, queen half queen closure brick लगा देता हूं। क्या लगा देता हूं, हाफ क्वीन क्लोजर ब्रिक लगा देता हूं। और उसके बाद मैं अगेन क्या लगा सकता हूं, स्ट्रेचर लगा सकता हूं, फिर मैं हेडर लगा सकता हूं, फिर मैं स्ट्रेचर लगा सकता हूं, फिर मैं हेडर लगा सकता हूं और सो ऑन मैं काम कर सकता हूं। तो मैं ये कहना चाहता हूं कि फ्लेमिश और इंग्लिश बॉन्डिंग में दोनों में ही मैं हर ऑल्टरनेट कोर्स में क्या यूज करता हूं, हाफ क्वीन क्लोजर ब्रिक का इस्तेमाल करता हूं ताकि वो वर्टिकल अलाइनमेंट क्या हो जाए, ब्रेक हो जाए। दूसरी एक खूबसूरती की बात फ्लेमिश बॉन्डिंग में ये भी है कि ये देखने में काफ़ी अच्छी लगती है, इसकी जो एस्थेटिक अपीयरेंस आती है ना वो सबसे अच्छी आती है। तो it is found to be, ठीक है, मोर अपीयरेबल, ठीक है, ज़्यादा देखने में अच्छी लगे जो, ठीक। दूसरी बात इकोनॉमिकल भी पड़ती है। अगर मैं ओवरऑल इकोनॉमी की बात करूं तो इकोनॉमिकल सबसे ज़्यादा कौन सी पड़ेगी आपको, फ्लेमिश बॉन्डिंग भी इंग्लिश बॉन्डिंग से ज़्यादा इकोनॉमिकल पड़ जाती है। लेकिन इसकी एक दिक्कत है, दिक्कत ये है माय डियर फ्रेंड्स कि इसके लिए आपको ज़्यादा स्किल्ड लेबर चाहिए होती है। जो इस दीवार को, इस बॉन्डिंग को बनाने वाले हैं उसको काफ़ी ज़्यादा स्किल्ड होना पड़ता है, क्योंकि इसमें जो जॉइंट्स निकल के आते हैं वो भी कंपैरेटिवली ज़्यादा होते हैं इंग्लिश बॉन्डिंग से, ठीक है। तो जॉइंट ज़्यादा है लेकिन इकोनॉमिकल है, लेकिन छोटी सी बस एक रिक्वायरमेंट है कि जो लेबर होनी चाहिए वो कैसी होनी चाहिए, स्किल्ड होनी चाहिए, ठीक है।
चलिए, तो फ्लेम, मेरे को फ्लेमिश बॉन्डिंग भी पता है। अगर मैं स्ट्रेंथ की बात करूं ना इंग्लिश के कंपैरिजन में, तो भैया इंग्लिश की बॉन्डिंग की जो स्ट्रेंथ है वो फ्लेमिश से ज़्यादा होती है, ठीक है, स्ट्रेंथ इंग्लिश की ज़्यादा। इसीलिए आप देखते होंगे आम जिंदगी में घर भी बनते हुए देखते होंगे तो वहाँ पे ज़्यादातर जो आपका राजमिस्त्री होता है वो क्या बोलता है कि इंग्लिश बॉन्डिंग करो, ठीक है, क्योंकि उसे पता है कि जो स्ट्रेंथ है वो ज़्यादा किसमें मिलेगी, इंग्लिश बॉन्डिंग में मिलेगी, ठीक है। चलिए, तो मेरे पास एक थर्ड टाइप की बॉन्डिंग भी है और जिसे मैं क्या बोलता हूँ, आगे बढ़ा दीजिए, ठीक है, स्ट्रेचर बॉन्डिंग बोलता हूँ। तो मैंने क्या किया, मैंने कहा कि चलो इस तरह से तो प्लेस कर सकते थे, लेकिन मैं इसमें जो फ्लेमिश बॉन्डिंग और ये जो आपकी क्या कहते हैं इंग्लिश बॉन्डिंग है ना, इसमें दीवार काफी मोटी बनती है। मुझे क्या करना था, पार्टीशन वॉल बनानी थी कि अब तो मैं फ्रेम स्ट्रक्चर बनाता हूँ भाई, कॉलम और बीम बनाता हूँ, तो मुझे तो बस पार्टीशन करने के लिए वॉल चाहिए, ठीक है, मतलब पतली दीवार हो तो भी काम चल जाएगा। क्यों? क्योंकि भाई वो लोड तो बियर करने वाली नहीं है किसी भी तरह का, मुझे तो सिर्फ क्या करना है, एक कमरे और दूसरे कमरे के बीच में एक दीवार खींचनी है, तो उसके लिए मुझे कोई मोटी दीवार की जरूरत थोड़ी है। इसलिए मैं क्या करता हूँ, उस केस में अगर मुझे थिन पार्टीशन वॉल्स बनानी हो तो मैं स्ट्रेचर बॉन्डिंग का इस्तेमाल कर सकता हूँ। स्ट्रेचर बॉन्डिंग में भाई मैंने क्या किया, स्ट्रेचर प्लेस कर दिया भाई, ये लो, ठीक है, ये स्ट्रेचर प्लेस करता चला गया मैं। लेकिन अगर मैं इसके ऊपर भी स्ट्रेचर रख दूंगा तो फिर वर्टिकल जॉइंट आ जाएंगे, ठीक है। तो मैं कैसे करूंगा, दिखा दीजिए भाई इनको, ठीक। तो मैं उस केस में ये कर सकता हूं कि जैसे कि आप डायग्राम में देख पा रहे हैं, हाफ बेड ब्रिक का इस्तेमाल कर सकता हूं। किससे शुरू करूंगा, हाफ बेड ब्रिक से शुरू करूंगा, हाफ बेड ब्रिक। तो इस्तेमाल देखिए, जो हमने अभी तक टाइप्स ऑफ ब्रिक की बात करी थी शुरुआत में, उसका इस्तेमाल कर रहा हूं। अब दोबारा स्ट्रेचर लगा लेता हूं। क्या वर्टिकल अलाइनमेंट एक लाइन में आ रहा है? नहीं आ रहा है, ठीक है। तो मैं क्या करता हूं, ठीक, अब देखिए अंदर की तरफ इसकी विड्थ कितनी होगी, सिर्फ 10 सेंटीमीटर, ठीक है। तो हाफ ब्रिक वॉल निकल के आएगी, ठीक है। तो थिन पार्टीशन वॉल्स को मैं किस बॉन्डिंग की मदद से बनाता हूं, स्ट्रेचर बॉन्डिंग की मदद से बनाता हूं। कौन सी वॉल्स, थिन पार्टीशन वॉल्स, जो कमरा बांटने के लिए इस्तेमाल होती हों, दो कमरे के बीच में जो दीवार बनाई जाती है ताकि बस वो एक लकीर खिंच जाए एक कमरे से दूसरे कमरे के बीच की। इसको हटा दीजिए पिक्चर को, ठीक है। तो मैं क्या कर सकता हूं, मैं स्ट्रेचर बॉन्डिंग का इस्तेमाल कर सकता हूं। क्लियर रहेगी बात? तो स्ट्रेचर बॉन्डिंग, और मैं सबसे एक खास बात और भी बता दूं कि ये जो है ना, लीस्ट स्ट्रेंथ जो आती है ना वो स्ट्रेचर बॉन्डिंग से ही आती है। किससे? स्ट्रेचर बॉन्डिंग से, ठीक है। तो जहां पे भी आपको लोड बियर कराना हो वॉल से, एक बात याद रखेंगे कि स्ट्रेचर बॉन्ड का इस्तेमाल वहां नहीं करना है। क्यों? क्योंकि जो यहाँ पे वॉल आएगी वो कैसी होगी? थिन वॉल होगी, जो लोड बियर नहीं करती, क्योंकि इसके केस में स्ट्रेंथ भी क्या आती है? लीस्ट निकल के आती है। लेकिन मेरे पास अभी भी एक टाइप की बॉन्डिंग और बची है और वो लास्ट टाइप की बॉन्डिंग है हेडर बॉन्डिंग। तो हेडर बॉन्डिंग का इस्तेमाल कर लेते हैं भाई, ठीक है। जैसे स्ट्रेचर का किया है ऐसे हेडर का भी कर लेंगे। देखते हैं भाई कैसे, दिखा देंगे भाई इनको। ये हेडर लगा दिया मैंने, फिर हेडर लगा दिया, फिर हेडर लगा दिया, फिर हेडर लगा दिया, ऐसे मैं हेडर लगाता जाऊंगा। लेकिन अगर मैं इसके ऊपर फिर से हेडर रख देता हूं तो प्रॉब्लम अराइज हो जाएगी कि भाई आगे बढ़ा दीजिए, इसको भी आगे बढ़ा दीजिए, ठीक है, ठीक है। तो मैं इसके ऊपर क्या लगाता हूं? थ्री क्वार्टर बैट ब्रिक लगाता हूं भैया। कौन सी लगाऊंगा? थ्री क्वार्टर बैट ब्रिक। तो वो जो वहां बनाई थी इस्तेमाल कर ली, अब इसके ऊपर आप हेडर लगाओ, ये लो। क्या ये आ रहा है एक अलाइनमेंट में? क्या वर्टिकल अलाइनमेंट क्रिएट हो रहा है? नहीं हो रहा, ठीक है। तो जब वर्टिकल अलाइनमेंट नहीं क्रिएट होगा तो आपकी वॉल भी सही रहेगी। अब इसके अंदर, इसके अंदर के डायमेंशन कितनी होगी? 20 सेंटीमीटर। तो ये क्या आएगी? वन ब्रिक थिक वॉल आएगी, वन ब्रिक थिक वॉल निकल के आएगी। मतलब आप इससे क्या करा सकते हैं? लोड भी बियर करा सकते हैं, लोड बियरिंग के लिए भी यूज की जा सकती है। क्लियर रहेगी बात? तो हेडर बॉन्डिंग का वहां पे भी इस्तेमाल किया जा सकता है जहां पे हमें लोड बियर कराना हो। क्लियर रहेगी बात? चलिए, स्ट्रेचर बॉन्ड फ्लेम फ्लेमिश बॉन्ड से वीक होता है। बिल्कुल प्रभ जी, मैं अभी आपको लास्ट में बता दूंगा हायरार्की पूरी कि कौन सी सबसे ज्यादा है कौन सी सबसे कम है। बिल्कुल Narendra ji, use in boundary wall, बिल्कुल बाउंड्री वॉल के केस में मैं हेडर बॉन्ड का इस्तेमाल, बाउंड्री वॉल अक्सर मैं थोड़ी मोटी बनाता हूँ, ठीक है, क्योंकि वो एक्सटीरियर वॉल होती है। Bond is not possible if the thickness of wall is more than half brick. Bond is not possible. Nitesh Gaurav ji आप कुछ और कहना चाहते हैं लेकिन शायद क्लियरली कह नहीं पाए हैं। प्रदीप पॉल जी आज आप लेट हो गए, कोई बात नहीं, ठीक है। तो सभी लोगों से मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि वीडियोस अगर आपको पसंद आते हों तो उसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ठीक है, क्योंकि आपके लाइक और शेयर से ही मुझे एक मोटिवेशन मिलता है, जिससे मुझे पता चलता रहता है कि आपको वीडियोस कितनी अच्छी लग रही हैं, मेरी बात आपको समझ में आ रही है नहीं आ रही है। तो बिल्कुल वीडियोस को शेयर ज़रूर करना है, बेल आइकन ज़रूर दबाना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक।
तो मैं लास्ट बात करना चाहूंगा कि भैया अगर मेरे पास ये चार टाइप की बॉन्डिंग है तो इन चारों टाइप की बॉन्डिंग में सबसे ज्यादा स्ट्रेंथ किससे मिलेगी? सबसे ज्यादा मैं आपको बता दूं इंग्लिश से मिलती है, ठीक है, और सबसे आम जिंदगी में भी इंग्लिश का इस्तेमाल करता हूं। उसके बाद मुझे फ्लेमिश से मिलती है, उसके बाद मुझे किससे मिलती है? हेडर बॉन्ड से मिलती है, और सबसे कम मुझे स्ट्रेचर बॉन्ड से मिलती है। तो स्ट्रेचर बॉन्ड मैं किसमें इस्तेमाल करता हूं? थिन पार्टीशन वॉल्स बनाने के लिए, ठीक है, पार्टीशन वॉल्स बनाने के लिए, या मैं कह सकता हूं हाफ ब्रिक थिक वॉल बनाने के लिए, ठीक है। दूसरी बात, अगर मैं हेडर की बात करूं तो हेडर का मैं इस्तेमाल फाउंडेशन वगैरह में कर लेता हूं, फाउंडेशन वर्क में, ठीक है। तो फाउंडेशन लाइनिंग वगैरह किससे की जाती है? हेडर बॉन्डिंग से की जाती है, याद रखेंगे फाउंडेशन लाइनिंग वर्क जो है वो हेडर बॉन्ड से। और इंग्लिश और फ्लेमिश तो आप जहां इस्तेमाल करना चाहें, जहां पे भी स्ट्रेंथ चाहिए वहां पे इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। चलिए दूसरी बात, एक चीज याद रखेंगे कि लोड बियरिंग के लिए आप इनमें से कोई भी बॉन्ड इस्तेमाल कर सकते हैं। लोड बियरिंग वॉल अगर आपको बनानी है तो आप इनमें से कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जितनी ज़्यादा चाहिए उस, उस हिसाब से इस्तेमाल कर लो। बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ चाहिए इंग्लिश कर लो, उससे कम चाहिए फ्लेमिश कर लो, ठीक है। एस्थेटिक अपीयरेंस मैक्सिमम चाहिए, मैक्सिमम तो फ्लेमिश कर लो, मैक्सिमम एस्थेटिक अपीयरेंस तो वो फ्लेमिश दे देगी, ठीक है। तो जैसा इस्तेमाल हो वैसा कर लो, आपको सिविल इंजीनियर हो इतना तो समझते ही हो, ठीक है। सर हल्द्वानी में क्यों नहीं पढ़ाते हो आप विवेक बुनियाल? यार हल्द्वानी में बच्चे हैं ही कितने जिनको पढ़ाऊंगा मैं। एक ब्रिक थिक वॉल मीन किसे कहें? अच्छा प्रभु कुमार जी कह रहे हैं कि एक ब्रिक थिक वॉल, अरे भैया ये ईंटा है ना, ये मान लो ये ईंटा है, ठीक है। अब इसकी डायमेंशन आप जानते हैं बीस दस, ठीक है। तो अगर आपने एक ब्रिक की कितनी लंबाई है बीस सेंटीमीटर, तो अगर बीस सेंटीमीटर है तो एक ब्रिक थिक हो गई। वन ब्रिक थिक वॉल की जो डायमेंशन है मतलब बीस सेंटीमीटर। हाफ ब्रिक का मतलब क्या हो गया? हाफ ब्रिक का मतलब हो गया दस centimetre. One in one point five brick thick कितना हो गया? तीस सेंटीमीटर, ठीक है। अब तो क्लियर रहेगी बात प्रभ जी। मनमीत निषाद जी कह रहे हैं ब्रिक का नहीं, ये दूसरा लेक्चर है ब्रिक का। पहले हमने ब्रिक मैन्युफैक्चरिंग वगैरह सब कुछ उसका इंग्रेडिएंट्स वगैरह सीखा, अभी हम ब्रिक से काम करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। तो सिमरन सिन्हा जी बात क्लियर है, काफी रेगुलर रहती हैं अभी भी। एक ब्रिक थिक वॉल जो है आठ इंची तो नहीं बोलते हैं, ठीक है, उसे नौ इंची बोलते हैं।
मोहम्मद जुबैर, इंग्लिश और फ्लेमिश बॉन्ड को one and half brick thick कैसे रिलेट करेंगे? देखिए जो मोहम्मद जुबैर जी, जब आप क्या करते हैं ब्रिक वर्क करते हैं इंग्लिश और फ्लेमिश बॉन्ड में, ठीक है, तो वहाँ पे जो काम जब आप करते हैं तो आप वहाँ पे generally one and half thick, one point five brick thick wall बनाते हैं, ठीक है। आप गूगल करके देखेंगे फोटोग्राफ आपको मिल जाएगी वहाँ पे, ठीक है, बहुत जनरली अवेलेबल मिलती है वहाँ। तो आज का लेक्चर जिसको भी पसंद आया हो तो वो मुझे एक थम्सअप करके ज़रूर बताए, ठीक है, क्योंकि जब आपका थम्सअप देखने को मिलेगा तो मैं समझ जाऊंगा कि हाँ मुझे जो है मैं सही मेहनत कर रहा हूँ, और अगर कहीं डाउट आता है तो फिर मुझे थोड़ी और मेहनत करने की ज़रूरत है आपके लिए। सर जी टाइम बारह बजे का कर लो, इसलिए लंच का टाइम होता है। विशाल जी देखिए टाइम तो यही रहेगा क्योंकि स्टूडियो अवेलेबिलिटी के हिसाब से ही लेक्चर हो पाता है, ठीक है। तो स्टूडियो की अवेलेबिलिटी एक बजे है तो एक बजे ही लेक्चर हो पाएगा, ठीक है, तो उसमें कोई चेंज हो नहीं पाएगा। अजय राज कह रहे हैं आज हुआ है क्लियर टॉपिक, बिल्कुल क्लियर तो होगा ही, धांसू पढ़ाते हैं। राकेश चतुर्वेदी सर जो लेंथ है वो थिकनेस कैसे हुई? अरे मेरे भाई थिकनेस कैसे हुई, अभी तू हेडर के अलोंग प्लेस कर दे, अब ये थिकनेस हो गई, ठीक है। मैं अगर ब्रिक को ऐसे रखूं तो ये इसकी थिकनेस, अगर मैं ब्रिक को ऐसे रखूं तो ये इसकी थिकनेस, बात तो वही है, ठीक है। चलो तो लगभग सभी लोगों का मुझे थम्स अप देखने को मिल रहा है, तो बिल्कुल लेक्चर्स देखते रहिए, तैयारी करते रहिए और मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।
Subscribe to Success Ease and press the bell icon to get all the latest videos.